हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग ASEAN ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ को डिस्कस करेंगे। ASEAN ग्रुप में कौन-कौन से देश आते हैं ये हम लोग मैप से समझने की कोशिश करेंगे। ASEAN भारत के संबंध उसको भी डिस्कस करेंगे और ASEAN भारत के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है और ASEAN के लिए भारत क्यों इम्पोर्टेंट है ये भी इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले बता दूं, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं backbenchers guru. अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल SCBRIBE कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ऐसे ही Current Affairs और जनरल नॉलेज videos के लिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए, ASEAN क्या है? ASEAN का फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations. जैसा कि नाम से पता चल रहा है, ये एक एसोसिएशन है यानी ग्रुप है साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ का, दक्षिण एशियाई देशों का एक ग्रुप है जिसमें 10 देश आते हैं, 10 कंट्रीज़, जिसको हम लोग ASEAN बोलते हैं। और भारत ASEAN का हर साल एक समिट होता है, ठीक है। तो भारत और ASEAN के संबंध इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि हमारी लैंड बाउंड्री शेयर होती है, ASEAN का एक देश है म्यांमार, उसके साथ हमारी मैरीन टाइम बाउंड्री शेयर होती है क्योंकि बे ऑफ बंगाल में म्यांमार भी अपना बॉर्डर शेयर करता है, थाईलैंड भी शेयर करता है। फिर हमारी एंशियंट और सिविलाइजेशनल टाइज है ASEAN देशों के साथ। तो इन देशों में कौन-कौन से देश आते हैं? सबसे पहला म्यांमार है। म्यांमार जिसकी सीमा भारत से लगती है, उत्तर पूर्वी राज्यों के साथ, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के साथ म्यांमार की सीमा लगती है। फिर आता है थाईलैंड दूसरा देश। तीसरा देश जो ASEAN में है वो लाओस है। चौथा देश है कंबोडिया। पांचवा देश है वियतनाम। छठा देश है मलेशिया। सातवां Singapore. Eighth is Indonesia. Ninth is Brunei और टेंथ जो है वो फिलीपींस है। तो इन 10 देशों का जो समूह है इसको हम लोग ASEAN देश के रूप में जानते हैं। ये एक ग्रुप जो है वो इस रीजन का one of the most powerful groups में से एक है क्योंकि इसकी अर्थव्यवस्था सारे देशों को मिला के काफ़ी बड़ी हो जाती है और इंडिया के ट्रेड, कनेक्टिविटी, मैरीटाइम सिक्योरिटी और स्ट्रैटेजिक जो सामरिक हित हैं भारत के लिए, उसके लिए भी ASEAN देश ज़रूरी हो जाते हैं। और भी ये इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये जो इंडियन ओशन है और ये जो पैसिफिक ओशन है, इन दो ओशन के बीच, इन दो रीजन के बीच एक लिंक का काम करता है ये ASEAN देश। तो इन देशों का भारत से बहुत ही सिविलाइजेशनल टाइज है। पुराने ज़माने से हमारे जो रूलर्स थे इनके साथ ट्रेड रिलेशंस रखते थे, बहुत सारे इंडिया से माइग्रेट होके भी इस रीजन में गए थे। तो इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये रीजन आज के ज़माने में। तो हर साल 2002 से भारत और ASEAN का एनुअल समिट होता है। तो आप समझ गए कि ASEAN देश कौन-कौन से हैं, ठीक है। अब आते हैं कि ASEAN भारत के लिए क्यों ज़रूरी है। ASEAN भारत के लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारा इनके साथ पहला तो ज्योग्राफिकल टाइज है। ये जो मैप में आप देख रहे हो।
ये जो म्यांमार है इसके, इसका जो सीमा है वो भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों से लगता है म्यांमार की सीमा। फिर बे ऑफ बंगाल में भी म्यांमार का सीमा सटता है। फिर अंडमान निकोबार जो भारत का क्षेत्र है उससे थाईलैंड की सीमा लगती है, थाईलैंड। और ये जो स्ट्रैटेजिक है मलाका स्ट्रेट यहाँ पे है, और मलेशिया और सिंगापुर जैसे देशों का भारत के साथ बहुत बड़ा ट्रेड संबंध है। फिर कंबोडिया और वियतनाम और लाओस में तो हमारे सिविलाइजेशनल टाइज रहे हैं। अंकोरवट मंदिर के बारे में आपने सुना होगा, और भी बहुत सारे हिंदू टेम्पल्स, बौद्धिज्म के वजह से भी भारत और इन देशों का रिलेशंस है। और दूसरा जो है कि ये जो इंडियन ओशन है, यहाँ पे आप देखो मैप में, और ये जो पैसिफिक ओशन है इसका एक सेंट्रल पॉइंट बन के उभरता है। और इंडिया की जो Act East Policy है उसके लिए भी ये जो देश हैं, दस देश, ये महत्वपूर्ण है। ये जो दस देश हैं इन्होंने अपनी ग्रुपिंग बना के रखी है, और ये जो ग्रुप है काफ़ी one of the most influential group है इस रीजन का, ठीक है। तो ASEAN भारत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ट्रेड के लिए, कनेक्टिविटी के लिए, क्योंकि South China Sea वाला रीजन है, इससे लिंक करता है पैसिफिक ओशन को, इंडियन ओशन को, और जो ये जो ऑस्ट्रेलिया से हमारा कनेक्शन है वो कहीं ना कहीं यहीं से पास होता है, ठीक है। और दुनिया के लिए भी ये one of the most strategic location बन जाता है। चाइना यहाँ पे अपना इन्फ्लुएंस बनाना चाहता है, ये चाइना है, चाइना का भी इन देशों के साथ बहुत बड़ा ट्रेड संबंध है, और चाइना इन देशों में South China Sea पे दादागिरी करता है, ये भी एक रीज़न है। इंडिया अपना ऑयल और जो सी एक्सप्लोरेशन है इन देशों के साथ मिलके कैरी करता है, फॉर एग्जाम्पल वियतनाम के साथ कैरी करता है, तो ये रीज़न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग आज ASEAN को डिस्कस कर रहे हैं। ज्योग्राफिकल टाइज है, हिस्टोरिकल टाइज है, सिविलाइजेशनल टाइज है इन देशों के साथ, ये जो दस देशों का मैंने नाम बताया। दूसरा है कि भारत एक पॉलिसी लेके आया नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद, जो कि लुक ईस्ट पॉलिसी थी। फिर जब NDA की गवर्नमेंट आई 2014 में, तो उन्होंने लुक ईस्ट को और ज़्यादा डायनेमिक बनाने का सोचा, और ज़्यादा इस रीजन के साथ economic और strategic पार्टनरशिप करने का सोचा। तो उन्होंने लुक ईस्ट पॉलिसी को क्या किया, Act East Policy में बदल दिया। Act East Policy और ज़्यादा डायनामिक, और ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव और एक गोल ड्रिवन, जिसमें इंडिया ने और ज़्यादा कोऑपरेशन स्टार्ट कर दिया। और जो ये जो ASEAN देश हैं ये सेंट्रल रोल प्ले करते हैं, मतलब मेन रोल प्ले करते हैं इंडिया की Act East Policy के लिए। तीसरा है, इनके साथ म्यांमार के साथ तो हमारी लैंड बाउंड्री जुड़ी हुई है, और म्यांमार और थाईलैंड का जो हमारा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है उसके साथ सी बाउंड्री है, मैरीटाइम कोऑपरेशन इन देशों के साथ इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है। और जितने भी देश हैं सबके साथ हमारी एयर कनेक्टिविटी है, और ये कनेक्टिविटी आने वाले दिनों में और बढ़ जाएगी, क्योंकि हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हैं, जैसे इंडिया म्यांमार थाईलैंड जो ट्राइलैटरल हाईवे है वो भी, और हमारा जो नॉर्थ ईस्ट है उसके डेवलपमेंट के लिए भी इन देशों के साथ रिश्ता हमारा होना ज़रूरी है। नॉर्थ ईस्ट भारत के डेवलपमेंट में क्या रोल प्ले कर सकता है उस पर एक वीडियो है, आई बटन में आप क्लिक करके देख सकते हो। चौथा है ट्रेड एंड कॉमर्स। इन देशों के साथ हमारा ट्रेड एंड कॉमर्स है, हमारे स्टूडेंट्स यहाँ पे पढ़ने जाते हैं, रिसर्च करने जाते हैं, और यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉनिक्स का हब बन के उभर रहा है ये रीजन। तो इस रीजन में मैन्युफैक्चरिंग बहुत ज़्यादा है और इनको एक मार्केट चाहिए और हमें चाहिए कि हम अपनी सर्विसेज दे सकें, हम अपने जो गुड्स हैं उसको एक्सपोर्ट कर सकें इन देशों के साथ। पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी भी इन देशों के साथ ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि इन देशों में हमारे टूरिस्ट जा सके और ये देश में बुद्धिज़्म एक तरह से पॉपुलर है, इसलिए भी ये देश हमारे देश में, क्योंकि बोध गया जैसा टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, तो इन देशों के लोग हमारे देश में एज अ टूरिस्ट आ सकें। तो पीपल टू पीपल टाइज के लिए भी ये देश हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इंडिया का जो इंडो पैसिफिक का विज़न है, हिंद प्रशांत का जो विज़न है, वो इन देशों का जो ASEAN देश हैं उनके विज़न के साथ, उनका जो आउटलुक है हिंद प्रशांत के क्षेत्र पे, इंडो पैसिफिक के क्षेत्र पे, वो हमारे से मैच करता है। तो इसलिए भी ये ज़रूरी हो जाता है ASEAN हम लोगों के लिए। और छठा है कि ये one of the most influential groups है, हमारे इंडिविजुअल कंट्रीज़ के साथ भी अच्छे रिलेशन है और as a ASEAN as a group के साथ भी हमारे अच्छे रिलेशन है, इसलिए भी ये देश इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और इन देशों में चाइना काफ़ी एग्रेसिव होके अपने इन्वेस्टमेंट कर रहा है और ये देश हमारे लिए इसलिए भी चाइना को काउंटर करने के लिए भी ज़रूरी हो जाते हैं। और ये जो South China Sea है, यहाँ पे ASEAN देशों में चाइना अपनी दादागिरी कर रहा है, ये South China Sea वाला हिस्सा है, इन देशों के साथ झगड़ा कर रहा है और 80% रीजन चाइना अपना क्लेम करता है South China Sea का। तो South China Sea से दुनिया का एक बहुत बड़ा ट्रेड पास होता है, इसलिए भी इन देशों के साथ हमारा कोऑपरेशन ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, तो अब आते हैं कि इन देशों के साथ हमारे संबंध कैसे होने चाहिए। जैसा कि प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, सेवनटीन्थ जो इंडिया ASEAN Summit हुआ है 2002 से हर साल हो रहा है, तो उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि ये देश हमारे कल्चरल हेरिटेज के लिए, ज्योग्राफिकल टाइज के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस रखते हैं और इंडिया अपना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है ASEAN देशों को। ठीक है, free and open Indo Pacific के लिए भी और South China Sea में एक बैलेंस बनाने के लिए भी ये देश काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। लास्ट ईयर इंडिया ने आरसीईपी से अपने आप को ऑप्ट आउट कर लिया था। आरसीईपी क्या था? रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव economic पार्टनरशिप। तो ये ASEAN देश इसके लिए खुल के इंडिया को आने के लिए बोल रहे थे, लेकिन इंडिया ने अपने हितों की रक्षा करने के लिए इंडिया आरसीईपी से बाहर आ गया था, तो आरसीईपी नहीं ज्वाइन किया। उसके बाद और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि इंडिया इन देशों के साथ अपने ट्रेड रिलेशन को बढ़ाए। चाइना भी था आरसीईपी में, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड जैसे देश थे आरसीईपी में। चाइनीज़ डंपिंग के कंसर्न के कारण भी इंडिया आरसीईपी से बाहर आ गया, जो ASEAN देश जिसको इंडिया के साथ लाना चाह रहे थे। तो इंडिया इसके बाद जब आरसीईपी में नहीं गया तो इंडिया को और ज़्यादा अच्छे से ASEAN देशों के साथ अपने रिलेशंस, ट्रेड रिलेशंस खास करके बनाने की ज़रूरत है। चौथा है कि इंडिया और ASEAN का जो प्लान ऑफ एक्शन है, ASEAN India plan of action जो अगले पाँच साल के लिए होगा, वो भी 2021 से लेकर 25 तक हम लोगों को डिस्कस करना है। और इंडिया ASEAN देशों के साथ डिजिटल और साइबर डोमेन में, क्योंकि साइबर क्राइम काफ़ी बढ़ गया है, तो उसको भी देखना, उसको भी रोकने के लिए, साइबर अपराध को रोकने के लिए, डिजिटल कोऑपरेशन करने के लिए ये देश हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसमें इंडिया ASEAN की कोऑपरेशन आने वाले समय में बढ़ेगी। और South China Sea है, दक्षिण चीन सागर विवाद है चाइना और इन देशों का, और वो जो नाइन डैश लाइन वाला कॉन्सेप्ट है, अगर वो वाला वीडियो नहीं देखा तो वो भी आई बटन में अब जाके देख सकते हैं। तो उसमें भी इंडिया पुश करता है free and open Indo Pacific के लिए, जो रूल बेस्ड हो, जो यूएन क्लॉज है अपना, उसके तहत इंडिया चाहता है कि चाइना उसको फॉलो करे। और फिलीपींस ने तो केस भी जीत लिया था। इन देशों का चाइना के साथ विवाद है, तो ये देश इंडिया की तरफ आशा से देखती हैं कि इंडिया इनके साथ कोऑपरेशन करे। ठीक है, अब आते हैं थोड़ी बहुत हिस्ट्री समझ लेते हैं। ASEAN देश पिक्चर में कब आए थे? ASEAN देश पिक्चर में आए थे 8 अगस्त 1967 को, एट्थ ऑफ अगस्त 1967 को जो ASEAN डिक्लेरेशन हुआ था, जिसको बैंकॉक डिक्लेरेशन भी बोलते हैं। तो ये पांच देश इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड, ये जो पांच देश है वो पहले साथ आए थे 1967 में। उसी के बाद से ASEAN डिक्लेरेशन साइन हुआ था। ब्रुनाई, वियतनाम, लाओस, म्यांमार और कंबोडिया ने इसको बाद में ज्वाइन किया था और आज ये 10 देशों का समूह है। ठीक है, फिर इंडिया ASEAN के साथ डायलॉग पार्टनर बना 1996 में। पहले तो इंडिया सेक्टोरल पार्टनर बना 1992 में, जब से इंडिया ने लिबरलाइजेशन किया अपनी इकोनॉमी का। उसके बाद इंडिया नए एवेन्यू की तलाश में था, नए देशों के साथ ट्रेड रिलेशंस बनाने की तलाश में था, तो ASEAN से नज़दीक तो कोई हो नहीं सकता। तो ASEAN के साथ रिश्ते बनाने की शुरुआत 1992 में हुई। 1996 में इंडिया डायलॉग पार्टनर बना, 2002 में समिट लेवल पार्टनर बना और 2002 से इंडिया ASEAN के समिट हर साल आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, और इंडिया ने अपनी लुक ईस्ट पॉलिसी जो कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में स्टार्ट की थी अपनी इकोनॉमी और स्ट्रैटेजिक कॉपरेशन के लिए, उसके बाद इसको Act East Policy में बदल दिया। तो Act East Policy का सेंट्रल फिगर जो है वो ASEAN देश है और Act East Policy ASEAN देशों की इंपॉर्टेंस बताता है और उनके इंगेजमेंट को दर्शाता है इंडिया के साथ। और इंडिया और ASEAN का 30 डायलॉग मैकेनिज्म है और इंडिया अपना सेपरेट मिशन रखता है ASEAN देशों के लिए। तो इंडिया अपना एक एम्बेसडर रखता है, एक सेपरेट मिशन रखता है ASEAN देशों के साथ। तो ये हम लोगों को ये भी देखना होगा कि इन देशों का चाइना के साथ South China Sea में विवाद है, इंडिया का चाइना के साथ eastern line of actual control में, मतलब ईस्टर्न एलएसी में विवाद है। चाइना इन देशों में एग्रेसिव ट्रेड इन्वेस्टमेंट कर रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो इंडिया अपना इन्वेस्टमेंट और स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट इन देशों के साथ मिलके सिक्योर करने की कोशिश फ्यूचर में कर सकता है। तो होप करता हूँ ASEAN पे ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को SBSCRIBE करें। वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग एंड जय हिंद।